हेलो एवरीवन, पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था इम्पोर्टेंस ऑफ एक्सरसाइज, जो कि हमारे बॉडी के लिए बहुत ही नेसेसरी है। आज हम लोग पढ़ेंगे कि जो हम लोग खाना खाते हैं वो सही तरीके से खा रहे हैं या नहीं खा रहे हैं, जो खाना हम लोगों को खाना चाहिए वो किस प्रकार का खाना खाना चाहिए, और जो भी हम भोजन करते हैं उसके बाद जो हम सोते हैं तो क्या हम सही तरीके से सो रहे हैं या नहीं सो रहे हैं, उस चीज़ को हम लोग देखते हैं। तो सब, सबसे पहले जो हमारा आता है eating well. No exercise program is completed without balancing it with appropriate and adequate diet. Means आप जो एक्सरसाइज करते हो, ऐसा तो नहीं है आप एक्सरसाइज करते जाओ और खाना कुछ नहीं खाओ, तो आपको एक्सरसाइज करने के लिए फिर खाना भी बहुत अच्छे तरीके से खाना पड़ेगा। Even thinning down can not be accomplished only by rigorous exercise, it has to be completed by the food one eat. आप जो है, आप अगर जो सोच रहे हो पतले होने के लिए, तो ये जो पतले होने का तरीका ऐसा नहीं है कि आप एक्सरसाइज करते जाओ करते जाओ, आपको उसके साथ साथ जो है एक खाना जो है, जो आप भोजन, अ, सेलेक्ट करोगे वो भी बहुत अच्छा भोजन होना चाहिए, अप्रोप्रिएट भोजन होना चाहिए। Basically you should ensure that you eat 3 regular meals per day. Those who are interested in losing weight should eat 4 and 5 times a day but less at a time to increase the metabolism. Basically आपको जो है ये इंश्योर कर लेना चाहिए कि आप कम से कम एक दिन में, अ, 3 रेगुलर मील्स ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं। और जो इंटरेस्टेड हैं लूज, अपना वेट लूज करने के लिए, तो उन लोगों को 4 से 5 बार दिन में फ्रीक्वेंटली खाना चाहिए, लेकिन एक टाइम में कम ही खाना चाहिए ताकि आपका मेटाबॉलिज्म का एक्टिविटीज़ जो है वो बढ़ जाए। But you should never skip your breakfast, instead you should spend time to eat heavy and rich breakfast. Lunch should also not be avoided, light dinner should be taken ideally before 7 P M. आपको ऐसा करना है कि आप जो ब्रेकफास्ट है, आपको सबसे पहले अपना ब्रेकफास्ट जो सुबह सुबह आप करते हैं उसको कभी भी स्किप नहीं करें, जितना ज़्यादा हो सके ब्रेकफास्ट कीजिए। आपको लंच भी आपको मिस नहीं करना है। अगर जब लंच अगर जब 1 बजे करते हैं या 12:30 में आप कर रहे हैं तो आप अपना हैबिट बना लीजिए कि 12:30 या 1, अ, पी एम के, अ, अराउंड में ही आप क्या करें, अपना, अ, लंच लें। उसके बाद आपका जो डिनर है, ऐसा नहीं है कि, अ, करना है कि आप डिनर छोड़ दो, आपको डिनर भी करना है, लेकिन 7 बजे शाम से पहले आप क्या करो कि अपना डिनर ले लो। 7, अ, पी एम के अराउंड में आपको ले लेना है, उससे पहले या उसके अराउंड में। You should learn about the food that will suit, uh, for your body type and your life style. Is a doctor Peter, uh, uh, J D'Adamo with Katherine Whitney, uh, उन, उनका एक मतलब बुक है, उन, उन्होंने लिखा है right eat right for your type. आपके जो ब्लड टाइप है उसके अकॉर्डिंग वो उन्होंने लिखा है, बुक लिखा है कि किस प्रकार का भोजन आपको सूट करना करेगा, तो आप उस टाइप का बुक आप परचेज कर सकते हैं या पढ़ सकते हैं वहाँ से।
हम लोग वहाँ उतना ज़्यादा नहीं जाएंगे। फिर हमारा जो आता है Managing health and diet, आपको किस प्रकार का diet लेना चाहिए और किस तरीके का चीज़ अवॉइड करना चाहिए उसको देखते हैं। Nonetheless, uh, nonetheless, even without scientific awareness of your body type, you can help it by using your common sense, ensuring that you, आप जो है ऐसा नहीं है कि आप जो है साइंटिफिक तरीका अपनाओ अपना बॉडी को मेंटेन करने के लिए, तो आपको कुछ ऐसे भी कॉमन सेंस से भी आपको कुछ चीज़ें हैं जो मैं अभी बताऊंगा, उस चीज़ों को आपको देखना चाहिए। सबसे जो पहले है avoid all white foods and choose all naturally coloured ones. अब जो है बाज़ार में बहुत ही ऐसे प्रोडक्ट्स आ गए हैं जिसमें कि साइंटिफिक कलर वगैरह मिलाया हुआ होता है। आपको सबसे पहले जितने भी वाइट फूड हैं, जैसे आप ठेकुआ खाते हैं या मैदा वगैरह हो गया, तो मैदा से बना हुआ चीज़ या साल्ट हो गया, शुगर हो गया, ज़्यादा मात्रा में नहीं, मैदा को लगभग लगभग आप क्या करो कि रिड्यूस कर दो अपने भोजन से सबसे पहले। और जो आपको चूज़ करना है वो नेचुरली कलर्ड वंस लेना है आपको, जैसे ग्रीन वेजिटेबल्स हो गया और कलर्ड कलरफुल फ्रूट्स हो गया, जो भी सीजनल फ्रूट्स वगैरह है उसको लीजिए। Eat plenty of fruits and vegetables, seasonal and fresh daily to have rich source of minerals and vitamins. खाना खाने के साथ साथ आपको क्या करना है कि थोड़ा सा जो है आपको फ्रूट्स भी लेना है और वेजिटेबल्स भी, जो सीजनल फ्रूट्स और वेजिटेबल्स अवेलेबल होंगे मार्केट में उसको आप अपने खाने के साथ में, आप भोजन के साथ में ले सकते हैं, ताकि आपके बॉडी में अप्रोप्रिएट अमाउंट में मिनरल्स एंड विटामिन्स बना रहे। Get the rich right balance of carbohydrates, protein and fats. आपको इंश्योर करना है अपने आप को कि हम जो कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन और फैट्स खा रहे हैं या ले रहे हैं फूड के द्वारा, वो एडिक्वेट होना चाहिए, ना ज़्यादा ना कम। अगर ज़्यादा हो जाएगा तो फिर ओबेस हो जाने का चांसेस हो जाता है और भी बहुत प्रकार की बीमारियां हैं जो आ जाती हैं। Drink minimum two litres of uncontaminated water per day. आपको इन अपने आप को ये फिक्स कर लेना है कि कम से कम आप ज़्यादा से ज़्यादा पाँच छः सात आप ले सकते हैं लीटर्स। अनकंटामिनेटेड मीन्स आपको कोई भी पोल्यूशन नहीं होना चाहिए वाटर में, जैसे आप प्यूरीफायर से ले सकते हैं वाटर। तो आपको ये फिक्स कर लेना है कि कम से कम दो लीटर हम पानी पी रहे हैं कि नहीं पी रहे हैं। Do not drink carbonated and alcoholic drinks. आपको ये भी अपने माइंड माइंड सेट करना पड़ेगा कि जो आप जो भी जैसे कोला वगैरह आप पी रहे हैं तो वो भी आपके लिए सेहत के लिए कहीं भी वो फ़ायदेमंद नहीं है, या अल्कोहलिक ड्रिंक्स है जो आपका शराब वगैरह है वो भी कहीं भी हेल्प नहीं करने जा रहा है आपको। फिर है eating spicy food heavy heavily at late night can affect the uh, quality of sleep. A short walk after such heavy meals can be help in getting good sleep. अब आपको जो है sleep भी तो अच्छा चाहिए, आप खाना खा लिए हैं और आप सोए नहीं हैं अच्छा से तो फिर आपको प्रॉब्लम हो जाएगा। तो आप जब स्पाइसी भोजन अगर जहाँ ले रहे हैं तो आपको ऐसा करना है कि एक तो लेना ही नहीं चाहिए ज़्यादा स्पाइसी। अगर जब आप ले भी लिए हैं तो कम से कम आप जो है मील्स के बाद, हैवी मील्स अगर जब कर लिए हैं तो उसके बाद आपको कुछ देर टहल लेना चाहिए, ताकि टहलने के बाद आपको नींद अच्छी आ जाएगी।
Using mobile phones, laptop on the bed will eventually kill your sleep. अब जो अगर जब आप अपने बेड पे गए और वहाँ पे आप मोबाइल चला रहे हो या लैपटॉप चला रहे हो तो आप देखोगे धीरे धीरे टाइम पास होते चले जाता है और आपका जो है नींद जो है वो ख़राब हो जाता है। In fact the bedroom should be free from electronic gadgets, particularly TV. मैं तो ये कहूँगा कि आपका जो बेडरूम है वो कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स से आ, लेस नहीं होना चाहिए, आप उसको पूरा फ्री कर दो। पार्टिकुलरली जो आपके रूम में टीवी होता है उसके वजह से आप कोई फिल्म लगाते हो तो फिर आप देखते रह जाते हो, फिर आपको ऐसा करना है कि उसको हटा देना है ताकि आप अच्छे से सो सको। Keep the environment of the bedroom clean. You can use oxygen generating plants like aloe vera to keep the air pure. आप ऐसा भी कर सकते हो कि आपका जो बेडरूम है वो बहुत ही, वो उसका जो इन्वायरमेंट होना चाहिए वो क्लीन होना चाहिए। आप ऑक्सीजन जनरेटिंग प्लांट्स जैसे एलोवेरा वगैरह है आप उसको रूम में रख सकते हैं ताकि एयर को वो क्या करे, प्यूरिफाई कर सके। Wash, change the bed sheet and pillow covers once an week. आपको एक सप्ताह में अपने आप को ये भी अपने आप को याद दिलाना है, अपने आप को इंश्योर कर लेना है कि आप अपना पिल्लो सीट और बेड शीट जो है, पिल्लो कवर्स और बेड शीट जो है सप्ताह में एक बार आप खींच रहे हैं या नहीं खींच रहे हैं, उसको आप वॉश कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। Use a pillow that you feel cosy and comfortable for resting your head. आप ऐसा पिल्लो तकिया का यूज़ करो जो बहुत ही कंफर्टेबल हो आपके हेड के लिए। ऐसा नहीं है कि बहुत ही हार्ड ले लिए फिर उसके बाद आपको सोने में दिक्कत हो जाएगी। Use a pillow for feet for additional comfort. अगर जब आप एडिशनल कंफर्ट चाहते हैं तो आप ऐसा करो कि आप अपने पैर के घुटने में जो होता है, मोस्टली आदमी क्या करते हैं ना कि बहुत सारे आदमी का ये आदत होता है कि घुटने में एक तकिया लेके सोता है, सोते हैं। क्यों सोते हैं? क्योंकि उसको एडिशनल कंफर्ट की ज़रूरत होती है सोने के लिए, जो फ़ायदेमंद होती है। आप भी ऐसा कर सकते हैं। Sleep at the same place of your bed and at the same hour to make sleep a spontaneous activity. आपको ऐसा करना है कि आप कोशिश करो कि सेम बिछावन पे आप जाकर सेम बेड पे आप उसी समय में जो आपका सेम आवर है उसी आवर में आप जाकर सो, ताकि आप एडिक्वेट sleep आप ले सको। Train yourself to get up without an alarm by which you should ensure complete sleep. आप अपने आप को ट्रेन इस तरीके से कर लो कि आप ना बिना अलार्म के ही जग जाओ। अगर जब आप माइंडसेट कर लो रात में ही कि मुझे इतना बजे जगना है, तो आप कोशिश करोगे रोज का रोज, तो आप देखोगे कि आप अलार्म से पहले आप जग जाते हो। वाइल चिल्ड्रेन, अब जो आप सोना कितना है वो भी तो जानना चाहिए। क्या ऐसा नहीं है कि सो गए तो सोए लें, तो आपको कितना कितना घंटा सोना चाहिए उसके बारे में बात करते हैं। While children need up to ten to eleven hours of sleep. बच्चे को 10 से 11 घंटे का नींद जरूरी होता है और एक एडल्ट को आठ आवर्स, सात से आठ आवर्स की नींद जरूरी होती है। और जो बड़ी रेगुलरली जो एक्सरसाइज किए हुए हैं और योगा वगैरह कर रहे हैं तो वो वैसे आदमी पाँच से छः घंटा तक sleep ले सकते हैं और उनका बॉडी फिट रहेगा। While sleeping keep the bedroom as dark as possible. बहुत लोगों को लाइट में नींद नहीं आती है, तो आप ऐसा करो कि जब आप सोते हो तो अपना बेडरूम को जितना हो सके उतना डार्क रखो। Keep the mobile Mobile switched off और in silent mode, getting frequently disturb by mobile calls और notification from social media is the easiest way to get insomnia. Insomnia है स्लीपलेसनेस की एक बीमारी हो जाती है। आपको ऐसा करना है कि आप जब बेड पे जाते हो तो अपने मोबाइल का नोटिफिकेशन जो आता है आपको तकलीफ देगा, फिर आपको नींद नहीं आने लग, आने लगेगा। तो आप ऐसा करो कि अपने मोबाइल को या तो स्विच ऑफ कर लो या आप साइलेंट मोड में डाल दो, जो कि आपको ये नोटिफिकेशन से बचने का एक तरीका है। Listen to light soothing music only in case you do not get sleep for a long time. Counting sleep also helps in some cases. आपको ऐसा करना, अगर नींद नहीं आ रही है तो आप बहुत ही कम वॉइस में आप कुछ म्यूजिक वगैरह सुन सकते हैं कुछ देर के लिए, टाइम फिक्स करके। या आप ऐसा करो कि कोई माइंड में आप कोई जहाज़ वगैरह देख लो, उसको मतलब गिनती करो कि कितना जहाज़ जा रहा है। आप अपने माइंड में सेट करो, माइंड में इमेजिन करो, तो आप अगर जो सौ तक गनोगे जहाज़ को तो आपको आसानी से नींद आ जाएगी। Eating a banana an hour before bed time and or drinking a glass of warm milk can act as a sedatives to make you relax and get sound sleep. Breathing exercise, having a bath can also give you good sleep. So, अगर जब आप सोने लगते हैं तो सोने से एक घंटे पहले आप ऐसा करो कि एक केला खा लो, और हो सके तो जो आप वार्म मिल्क है, जो गर्म दूध है, वो भी आप एक ग्लास अगर जहाँ पी लेते हो तो आपका बॉडी क्या होगा, रिलैक्स हो जाएगा और आप अच्छी नींद ले सकते हैं। Breathing exercise, having a bath can also give you good sleep. अगर जहाँ आप सोने लगते हैं तो सोने के टाइम में आप ऐसा करो कि बेड पर आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज कुछ कर लो, जिसके वजह से क्या होगा कि आपका बॉडी रिलैक्स हो जाएगा और आप आसानी से नींद पड़ सकते हैं। Having a bath can also give you good sleep. अगर जब आप स्नान वगैरह कर लेते हैं तो भी आपको क्या करता है ये गुड स्लीप, साउंड स्लीप के, के लिए आपको ये मदद करेगा। Seven to eight hours of sleep is required for adults. Sleeping less than six hours और only for two to three hours और not sleeping at all can be dangerous. हम लोगों को सात से आठ घंटा एडल्ट के लिए ये निश्चित किया गया है कि सात से आठ घंटा वो सो रहे हैं या नहीं सो रहे हैं। अब अगर जो कोई व्यक्ति थोड़ा कम सो रहा है, छः घंटे ही सो रहा है या दो से तीन घंटे ही सो रहा है, तो वो उसके लिए डेंजरस साबित हो सकता है। अब कैसे ये डेंजरस साबित होगा, क्या प्रॉब्लम उसके वजह से आ सकती है, उसको हम लोग देखते हैं। Lack of sleep causes mood swings and account for poor concentration. आप अगर जब सही तरीके से नहीं सो रहे हो तो आ, आ, सही नींद, अच्छी नींद नहीं ले रहे हो तो आपको होगा क्या कि आपका जो मूड होगा वो स्विंग करेगा, आप इरिटेशन महसूस करोगे, आपको डिप्रेशन जैसा महसूस होगा, आपका जो है कुछ ना कुछ आपको प्रॉब्लम होगा, जैसे कि आप भूलने लगोगे। फिर उसके बाद जो है ना आप किसी चीज़ पे अगर आप कंसंट्रेट करोगे तो वो कंसंट्रेशन आपका भंग हो जाएगा। It can obstruct normal bowel movement, causes constipation leading to fissure and fistulas. It can It can also results in loss of appetite. आपको ऐसा होगा कि अगर जब आप सही तरीके से नहीं सो रहे हैं, अच्छी नींद नहीं ले रहे हैं, सात से आठ घंटे आप अगर एडल्ट हैं तो सात से आठ घंटे आप नहीं सो रहे हैं तो फिर आपको क्या होगा कि आपको कॉन्स्टिपेशन वगैरह हो जाएगा, जो आपको पेट से रिलेटेड है कुछ बीमारियाँ हो सकती हैं, जैसे गैस की प्रॉब्लम हो सकती है या कॉन्स्टिपेशन हो सकता है। फिर उसके बाद जो है ये क्या करेगा ना कि आपका जो भूख होगा उसको भी मंदा कर देगा, उसको भी कम कर देगा। It increases the blood pressure and enhance the flow of toxic secretion in the body, affecting many vital organs, leading to sudden collapse and imminent death. ये क्या करेगा, अगर जब आप सही से नहीं सो रहे हैं तो फिर आपका ब्लड प्रेशर हाई हो जाएगा, ब्लड प्रेशर का चेंजेस होगा, जिसके वजह से आपके बॉडी का जो है बहुत सारे ऑर्गन जो है सही ढंग से काम नहीं करेंगे। हो सकता है आपको हार्ट अटैक वगैरह आ सकता है। अच्छी नींद नहीं लेने से आपने बहुत बार सुना होगा कि एक व्यक्ति बहुत ही अच्छा था, फिर भी वो उसका डेथ हो जाता है, बहुत ही सक्सेसफुल था, तो पता चलता है कि कहीं ना कहीं वो साउंड sleep नहीं ले रहा था, वो अपने प्रॉपर्टी को बनाने में ही पूरा टाइम लगा रहा और sleep जो है वो सोना जो है बहुत ही कम घंटे ही सोता था, तो उस तरीके का प्रॉब्लम हो सकता है। Sleep is one of those rare things that money can not be buy, money can not buy. आप जो है नींद जो है आप पैसे से नहीं खरीद सकते हो। You will remain blissful if you train yourself to sleep as soon as you go to your bed and sleep for seven to eight hours without any disturbance. आप हमेशा ब्लिसफुल होंगे, आप ये आपके लिए वरदान साबित होगा जैसे ही आप बेड पर जा रहे हैं और आप जो है सात से आठ घंटे आप बिना किसी डिस्टरबेंस के आप सो ले रहे हैं। तो अब एक सीक्रेट है जो Tibetan proverb के अनुसार से कहा गया है, जैसे the secret, the secret to living well and longer is, जो हमारा सीक्रेट है लिविंग वेल, अच्छे तरीके से जीने और लंबा जीने के लिए, वो कहता है eat half, walk double, laugh triple and love without measure. Eat half means अगर जहाँ आपको भूख है, जितना भूख है आप उतना ही खाएं, ज़्यादा नहीं खाएं। वॉक डबल, जो आप खाना खाने के बाद आप टहलते हैं उसको दुगुना कर लीजिए, और जो आप ह्यूमरस कैरेक्टरिस्टिक्स है आपके अंदर वो ट्रिपल कर लीजिए। आप, आप हंसते रहिए, हंसमुख बने रहिए। एंड लव विदाउट मेजर, और जो आप किसी से प्यार कर रहे हैं तो वो विदाउट मेजरमेंट कीजिए, ऐसा नहीं कि उसमें आप कोई कंडीशन लगाकर प्यार करो, कंडीशन लगाकर आप लव करो। इसके बाद जो हमारा लेक्चर आएगा वो है लव एंड personality पे डिपेंडेंट है, जो कि अगले लेक्चर में हम लोग देखेंगे। तब तक के लिए बाय।